भारतीय पासपोर्ट धारक के लिए एक बहुत बुरी खबर सामने आ रही है दोस्तों। जस्ट जैसी मुझे अपडेट पता चला, मैं सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट खबर है। तो दो बहुत ही खबर है दोस्तों, दोनों अपडेट के ऊपर आपसे बात करने वाला हूँ। दो तीन मिनट का वीडियो है, लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि पासपोर्ट से रिलेटेड, वीज़ा से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है, कोई भी न्यूज आता है, मैं अपने चैनल पर आपके लिए डालते रहता हूँ। तो पहले खबर की बात कर लेता हूँ दोस्तों।
तो जैसा कि मैं स्क्रीनशॉट पर लगाकर आपको दिखा रहा हूं दोस्तों, ये 20 भारतीय बुरी तरह फंसे हुए हैं। ये कंस्ट्रक्शन काम पे में दोस्तों हेल्पर के काम, यानी बड़े-बड़े बिल्डिंग जो बनती है दोस्तों, उनके बनाने के लिए हेल्पर के काम पे गए थे। एजेंट को बहुत सारे पैसे भी दे दिए, लेकिन वहां जाने के बाद दोस्तों काम नहीं कराया गया, उनको युद्ध के मैदान में भेज दिया गया। अब यहाँ इनके जितने भी पेरेंट्स हैं, यानी इंडिया में जितने भी पेरेंट्स हैं, अलग-अलग स्टेट के लोग थे दोस्तों, वो काफ़ी परेशान हो गए। और ये रसिया में गए थे दोस्तों, रसिया में अच्छी सैलरी का वादा लेकर एजेंट भेजा था उनको, और वीज़ा का बहुत सारे पैसे भी लिए थे। पता चला और दोस्तों उनको लड़ने के लिए युद्ध के मैदान में भेज दिए। इसलिए दोस्तों मैं सजेस्ट करता हूं कि आप कोई ऐसे कंट्री में ना जाए जहां पे दोस्तों वो भारत भारतीयों की आबादी कम है। जैसे आप गल्फ़ कंट्री में चले जाओ, Oman, Qatar, Saudi, Bahrain, Dubai, तो वहाँ पे दोस्तों आपको सुनवाई हो सकती है। लेकिन ऐसे कंट्री में चले जाओगे दोस्तों वहाँ पे थोड़ा मुश्किल है। अभी वहाँ पे युद्ध, बहुत सारे लोग इसराइल भी जाते हैं। मैंने भी एक वीडियो बनाया था, बोला था कि इसराइल जाना खतरा से खेलना है, क्योंकि वहाँ पे भी कभी भी युद्ध हो सकता है। इसलिए दोस्तों ये सब कंट्री आप ना जाए। अब विदेश मंत्रालय कैसे बचाती है, आने वाला अपडेट कुछ आएगा तो मैं ज़रूर बताऊंगा। लेकिन ये बेचारे लाखों का सैलरी देकर वादा गया था एजेंट, और पता चला उनको से युद्ध करा रहे हैं। अब इनकी मौत हो सकती है, इनके साथ बड़ा प्रॉब्लम हो सकता है, हादसा हो सकता है। अब इनके फैमिली वाले काफ़ी परेशान हैं। और जो पहला अपडेट बताया दोस्तों, आपने बिल्कुल सच पढ़ा, क्योंकि आप जितने भी अदर कंट्री में अगर आप पासपोर्ट अपना रेनुअल कराते हैं तो जो उनका खर्च बनता है, जबकि इंडिया में अगर आप रिन्यूअल कराते हो अपना पासपोर्ट तो ज़्यादा से ज़्यादा दो हज़ार रुपये खर्च होता है, पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपये। लेकिन अगर आप अदर कंट्री में अपना रिन्यूअल कराते हो एम्बेसी के थ्रू, तो भारतीय एम्बेसी बताया है टोटल जो खर्च बनेगा दोस्तों वो इंडियन मनी लगभग दस हज़ार। आप किसी भी कंट्री से अपना रिन्यूअल अगर पासपोर्ट करा लेते हो, INDIAN passport, आप दुबई से करा लो, ओमान से, कतर से, सऊदी से, बहरीन से, या फिर यूरोप कंट्री से दोस्तों, जो भारतीय ने खर्चा बताया है वो इंडियन मनी लगभग दस हज़ार रुपये आपको खर्चा पड़ेगा पासपोर्ट रिन्यूअल कराने में। तो अगर आप दोस्तों इंडिया में ही रिन्यूअल करा लोगे तो बेहतर रहेगा, नहीं तो वहाँ जाने के बाद अगर करा लोगे तो फिर आपको ज़्यादा अमाउंट देना पड़ेगा। और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों आठ महीना पहले आप रिन्यूअल करा सकते हो अपना पासपोर्ट, क्योंकि दस साल का पासपोर्ट वैलिड होता है। दस साल जब ख़त्म होने वाला है, क्योंकि छः महीने अगर जब तक उस पर वैलिड रहेगा तभी आपको दूसरा कंट्री का वीज़ा लगेगा, नहीं तो उस पर वीज़ा नहीं लगेगा। और भी कोई कन्फ्यूजन है नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछे। ये कुछ जानकारी था, ये कुछ अपडेट था, मैं सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूँ। मिलता हूँ नए अपडेट के साथ, जब तक जय हिंद।